Hello and welcome everyone. Start करते हैं आज का हमारा सेशन बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन तरीके से सेशन की शुरुआत करते हैं। आज हमारे इस सेशन का आज हमारा सातवां लेक्चर है। I hope इस सीरीज को आप मेंटेन कर रहे होंगे और क्वेश्चनों को भी अच्छे से आप लोग सभी लोग नोट डाउन कर रहे होंगे। ठीक है, तो नोट डाउन करते रहिए बढ़िया से सभी लोग। स्टार्ट करते हैं हम लोग बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन तरीके से सेशन की शुरुआत करेंगे। लेकिन स्टार्ट करने के पहले एक मोटिवेशन पॉजिटिव स्पीड के साथ क्या करेंगे हम लोग हमारे सेशन की हम लोग शुरुआत करेंगे। तो आज हमारे डे जो रहेगा सातवें नंबर का लेक्चर रहेगा और डेली हम फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन हम डिस्कशन करते हैं, है ना। कुछ समय के बाद हम क्वेश्चन बढ़ा भी देंगे। अभी आप प्री को भी मेंटेन कर रहे हो तो प्री को मेंटेन कर, करते चलिए और जैसे आपका प्री वगैरह होता है तो हम क्वेश्चनों के टारगेट भी हम बढ़ा देंगे वहां पे, समय के अकॉर्डिंग हम देखते जाएंगे। अभी तो आप इसको एक बना के रखिए वहां पे, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सभी बच्चे बोलेंगे जी सर स्टार्ट कीजिए, बाकी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन बहुत ही बढ़िया। अब देखो मैंने नाम चेंज भी कर दिया है यहाँ पे, है ना, नाम मैंने चेंज किया है Dynamic Agri Indore कर दिया है यहाँ पे, है ना। तो मैं अब बोलूंगा आप लोगों को कि आप सभी का स्वागत है Dynamic Agri Indore में और इस नए हमारे एक डिजिटल platform पे यहाँ पे, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग एक मोटिवेशन पॉजिटिव स्पीड के साथ। यहाँ पे देखो कितनी अच्छी बात यहाँ पे बोली गई है, जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं वहां पे। मतलब जिन लोगों को क्या होता है अपने अंदर विश्वास होता है कि नहीं यार मैं इन चीजों को कर ले जाऊंगा वहां पे, है ना। मेहनत कंटिन्यूअसली करते जाते हैं, एक दिन करते, दो दिन करते, तीन दिन करते, लेकिन क्या होगा कभी कभार ऐसा भी लगता होगा आप लोगों को कि अरे क्या पता होगा कि नहीं होगा, लेकिन अंदर से एक जज्बा है, एक जुनून है करने का कि नहीं इसको हम लोग यहाँ पे करके ले जाएंगे हम लोग यहाँ पे, है ना। तो इसी मोटिवेशन पॉजिटिव स्पीड के साथ हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं यहाँ पे बढ़िया से, ठीक है। चलिए तो आज के सेशन का हमारा फर्स्ट नंबर का ये प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था, आपको करने के लिए बोला था, कुछ बच्चों ने आंसर भी किया, कुछ बच्चों ने आंसर नहीं भी किया, कोई बात नहीं, फिर मैं आंसर यहाँ पे बता दे रहा कि the publisher of Indian journal agropedology, मतलब एक जर्नल होती है यहाँ पे, एग्रोपेडोलॉजी जर्नल है, जो किसने इसको पब्लिश करने का काम किया था। तो इसको पब्लिश करने का जो काम किया था national bureau soil survey land use planning, जो कहाँ पे लोकेटेड है, नागपुर में लोकेटेड है। सब लोग ध्यान रखना कि national bureau soil survey land use planning की बात करेंगे तो ये जो लोकेटेड होगा ये नागपुर में लोकेटेड होगा। और एक और मैंने आप लोगों को बताया था, एक और जर्नल होगा जिसका नाम क्या होता है, फर्टिलाइजर न्यूज को भी आप लोग ध्यान रखना। तो पूछा जाएगा कि बताओ फर्टिलाइजर जो न्यूज होती है ये कहाँ से मतलब पब्लिश होती है, तो ये कहाँ से पब्लिश होती है, न्यू दिल्ली से पब्लिश होती है। यहाँ पे न्यू दिल्ली आप लोग जरूर ध्यान रखना। और न्यू दिल्ली के साथ ये भी ध्यान रखना कि फूड सॉरी फूड नहीं, फर्टिलाइजर एग्रीकल्चर एसोसिएशन से यहाँ पे होती है। एफ ए आई की बात करेंगे, NFL से नहीं होगा यहाँ पे। फर्टिलाइजर जो न्यूज, न्यूज होगी वो एफ ए आई से होती है, फर्टिलाइजर एग्रीकल्चर एसोसिएशन से यहाँ पे होगी यहाँ पे, ठीक है। बाकी NFL से नहीं होगी यहाँ पे, ठीक है। तो जरूर आप लोग ध्यान रखना, बाकी तो ठीक है, आप सभी लोगों को यहाँ पे सारी चीजें पता ही है यहाँ पे। तो फर्टिलाइजर न्यूज और एग्रोपेडोलॉजी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं यहाँ पे कि the chemical commonly used for prolonging waste life in cut flower. मतलब कट फ्लावर जिससे आपने देखे होंगे कि जिस सपोज करो कि आपके एक टेबल है और टेबल पे कोई ना कोई फ्लावर रखा हुआ है, देखा है सभी लोगों ने टेबल, आपके टेबल पे फ्लावर रखा हुआ है। अरे वो वाला फ्लावर नहीं, दूसरा फ्लावर की मैं बात कर रहा हूँ ना, सजा, इस सजावट के लिए ऐसे फ्लावर आपके टेबल पे रखे हुए हैं, दूसरे फ्लावर की मैं बात, बात नहीं कर रहा, मैं दूसरे फ्लावर की बात कर रहा हूँ जो डेको के लिए रखे रहते हैं ना, उस फ्लावर की बात नहीं कर रहा हूँ वहाँ पे। तो सपोज करो कि वो जो डेको के लिए जो फ्लावर रखे हैं उसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पे, कट फ्लावर बोलते हैं। जिसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पे, कट फ्लावर, जिसमें क्या रहती है, डंडी वगैरह रहती है रखी हुई है, उसको हम कट फ्लावर बोलते हैं। तो उसकी सेल्फ लाइफ का हम लोगों को एनहेंस करना है तो हम किसका उपयोग करेंगे यहाँ पे, तो किसका उपयोग किया जाता है सभी लोगों को पता है। राइट आंसर यहाँ पे जो बनेगा हमारा क्या बनेगा, सुक्रोज हमारा राइट आंसर यहाँ पे बनेगा। मतलब नॉर्मल जो क्या होता है शुगर वगैरह के घोल में हम उनको रखेंगे ना तो उनका जो लाइफ वगैरह होती है वो लाइफ क्या हो जाती है वहां पे इंक्रीजिंग हो जाती है यहाँ पे। तो आप लोग इसको यहाँ पे ध्यान रखना। मेलिक हाइड्राजेट की बात करेंगे जो एमएच यूज किया जाता है यहाँ पे अनियन में, ये तो काफी लोगों को एकदम रट चुका है यहाँ पे, है ना। अनियन में स्प्राउटिंग के लिए बात करेंगे, लेकिन ये भी ध्यान रखना कि अनियन में जब स्प्राउटिंग के लिए इसका यूज किया जाता है तो कितना यूज किया जाता है, कितना यूज किया जाता है, समथिंग 2500 पीपीएम हम लोग क्या करते हैं इसका यहाँ पे यूज हम लोग करेंगे। पोटेशियम नाइट्रेट जो होता है, पोटेशियम नाइट्रेट को ध्यान रखना है, जिसको हम के एन ओ थ्री बोलेंगे, ये माना जाता है स्ट्रॉन्गेस्ट डोरमेंसी ब्रेकर। ध्यान रखना, स्ट्रॉन्गेस्ट दे पूछेगा बताओ कि स्ट्रॉन्गेस्ट डोरमेंसी ब्रेकर जो होगा किसको बोलते हैं, तो स्ट्रॉन्गेस्ट डोरमेंसी ब्रेकर किसको बोला जाता है, पोटेशियम नाइट्रेट को ही बोला जाता है। और पोटेशियम नाइट्रेट एक फर्टिलाइजर भी होगा जिसमें नाइट्रोजन जो कंटेंट होगा 13.5% होगा नाइट्रोजन कंटेंट, और पोटाश जो कंटेंट होगा वो कितना होगा, 44 से 46% होगा। इसको सभी लोग अच्छे, सभी लोग इसको ध्यान में रख लेना सभी लोग यहाँ पे, ठीक है। बाकी एबीए की बात करेंगे तो एबीए क्या होगा कि जी थ्री के अपोजिट काम करता है, जी थ्री जर्मिनेशन को बढ़ाएगा, एबीए जो होगा ये जर्मिनेशन को क्या करेगा, रोकने का काम करता है यहाँ पे, है ना। तो जब मतलब जिब्रे, जिरे, जो जिब्रेलिक एसिड होगा इसके अपोजिट काम कर रहा है, इस कारण से इसको हम क्या बोलते हैं, एंटी जी थ्री के नाम से भी जानेंगे। मोस्ट ऑफ द यूज किया जाता है स्टोमेटा क्लोजिंग में, काफी इसका यूज किया जाता है यहाँ पे, है ना। ध्यान रखना कि स्टोमेटा क्लोजिंग में काफी इसका यूज किया जाएगा। और कॉटन लीफ जो डिफोलिएशन वगैरह होता है, है ना, ध्यान रखना ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, जब मैंने पढ़ाया था आप लोगों को बताया भी था। कॉटन लीफ डिफोलिएशन यहाँ पे पूछा जाएगा, बताओ कॉटन लीफ डिफोलिएशन में सबसे ज्यादा जो यूज होता है किसका यूज किया जाता है, यहाँ पे एबी का ही यूज किया जाएगा, मतलब कि नेचुरली होता है वहां पे, है ना। यहाँ पे ध्यान रखना एबीए सबसे ज्यादा मतलब कॉटन डिफोलिएशन में उपयोग किया जाता है, बाकी तो ठीक है, हालांकि माल्टोज वगैरह मिल्क हाइड्रोजन भी आप लोगों को पता है। चलिए, तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हुआ कि chemical commonly used for prolonging waste life of cut flower. Cut flower की लाइफ को यदि हमको एनहेंस करना रहेगा तो हम लोग किसका यूज करेंगे यहाँ पे, सुक्रोज का हम लोगों को यूज यहाँ पे करना पड़ेगा। क्लियर सभी लोगों को ये नो? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। यहाँ पे देखो क्या होगा कि वाटर जब स्कैर्सिटी होते हैं यहाँ पे, तो कुछ जैसे क्या होता है कि आप लोग गार्डन घूमने के गए हो, बताओ आप लोग गार्डन घूमने के गए हो या नहीं गए हो? कितने लोग इसमें से ऐसे हैं कि आप लोग बताना कि गार्डन हम लोग घूमने को गए, कितने लगभग सभी लोग गए गार्डन घूमने, गए ना आप लोग? जी हाँ सर, हम लोग गार्डन घूमने आप लोग गए हो। तो देखो आप लोग जब गार्डन घूमने आप लोग गए हो तो आप लोगों ने वहां पे देखा होगा कि वहां पे क्या रहता है कि जब गार्डन घूमने आप लोग गए होंगे तो वहां पे बहुत सारी चीजें ऐसी मतलब रखी रहती है, सभी के सिंबल क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। जैसे सपोज करो कि आप गार्डन के एक बाउंड्री को देखोगे वहां पे, है ना, तो गार्डन के बाउंड्री को देखोगे तो उसको आप अलग टर्मिनोलॉजी वहां पे दोगे, है ना। जैसे कि सपोज करो कि आप लोग वहां पे लॉन होता है तो लॉन कुछ अलग एम्फेसाइज करता है, जो गार्डन का हार्ट है वहां पे कहलाता है, है ना। तो ऐसे हम बात करेंगे यहाँ पे कि सपोज करो कि आप लोगों को क्या करना है वहां पे, मतलब कोई ऐसे प्लांट वहां पे दिखाई देते हैं ना, प्लांट कैसे दिखाई दे रहे हैं जो पूरी तरीके से मतलब जो जीरोफाइटस वाले प्लांट होते हैं, you know xerophytes वाले प्लांट कौन से होते हैं जी, आपको काफी लोग जानते भी होंगे। मतलब जेरोफाइटस जो रेगिस्तान में ग्रो करते हैं वहां पे, उन प्लांटों को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे, जेरोफाइटस प्लांट। तो ऐसे किसी गार्डन में आप लोगों ने देखा होगा कि जब प्लांटों का इस प्रकार से रहते हैं वहां पे, है ना, जब गार्डन में कोई इस प्रकार से चीजें वहां पे रहती है कि भाई मतलब सपोज करो वहां पे नागफनी ग्रो कर दिया, या तो क्या हो जाएगा वहां पे एक जो मतलब एक जो मतलब पर्टिकुलर जीरोफाइटस एरिया में ग्रो करते हैं गार्डन के मतलब गार्डन के जैसी सजावट यहाँ पे की जाती है पर्टिकुलर, तो उसको हम क्या बोलेंगे, ज़ेरिस्केपिंग बोलते हैं यहाँ पे। ये एरिड लैंडस्केपिंग कहलाते हैं यहाँ पे। कोई भी गार्डन वगैरह होगा तो ध्यान रखना, गार्डन में पूछा जाएगा कि कोई भी गार्डन वगैरह होगा तो जो एरिड लैंडस्केपिंग होगा तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम क्या बोलेंगे, ज़ेरिस्केपिंग हम लोग बोलेंगे। इसको जरूर ध्यान रखना, जो वाटर स्कैर्सिटी को यहाँ पे शो करने का यहाँ पे काम करेगा। तो डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है यहाँ पे। जैसे एक होता है विंटरिंग होगा, विंटरिंग किसमें किया जाएगा, ये क-, ये किया जाता है रोज में किया जाता है, यहाँ पे ध्यान रखना। विंटरिंग जो होगा रोज में किया जाता है, जब वाटर स्कैर्सिटी होती है तो उसमें बार बार क्या करना पड़ता है, रूट के हम लोगों को प्रूनिंग वहां पे करना पड़ता है। जैसे रोज की बात करेंगे तो रोज में जो बडिंग किया जाएगा वो बडिंग कौन से किया जाता है, टी बडिंग, ये से नो। अरे भाई रोज में जो बडिंग किया जाएगा वो कौन सा बडिंग किया जाएगा, टी बडिंग। तो जब क्या होता है कि रोज को उसकी जो रूट वगैरह होती है तो उसको रूट से उसको कट कर दिया जाएगा, मतलब अल्टरनेटिव प्रूनिंग की जाती है वहां पे, है ना, रूट में स्पेशली वहां पे। तो रूट में रोज के रूट में जब अल्टरनेटिव प्रूनिंग की जाती है वहां पे तो उसको हम क्या बोलेंगे, विंटरिंग बोलेंगे यहाँ पे। उसके बाद एक आएगा यहाँ पे टेरारियम्स आता है, है ना, टेरा, टेरारियम से क्या हम बात करेंगे कि जो टेरारिज्म होगा ये एक्चुअल में क्या होगा यहाँ पे, तो कुछ भी आपने देखा होंगे कि इस ग्लास के जो कंटेनर वगैरह होते हैं इसमें प्लांटों को यहाँ पे रख दिया जाता है यहाँ पे, मतलब ये क्या कर रहे हैं एक प्रकार से जो ह्यूमिडिटी को यहाँ पे मेंटेन करने का यहाँ पे काम कर रहे हैं, है ना। तो इस इस टर्म को हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, टेरारियम्स हम लोग बोलेंगे। और ट्रांसपेरेंट कंटेनर Retaining high humidity used for displaying and growing plant यहाँ पे, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, कुछ टर्मिनोलॉजी मैंने बताया था जो एग्जाम में चांसेस इसके यहाँ पे बनते हैं, तो इसको आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले चल के हम बात करेंगे नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन होगा कि the isolation distance for producing certified seed of cole crop. Cole crop की बात करेंगे तो कोल क्रॉप के लिए कितना होता है, कोल क्रॉप के लिए जो होगा सब लोग ध्यान रखना सोलह सौ और कितना होता है एक हजार होता है। सोलह सौ एक हजार, तो सोलह सौ किसका हो जाएगा सर फाउंडेशन का, और एक हजार जो होगा वो क्या होगा सर्टिफाइड होगा। तो देखो सोलह सौ और एक हजार मैंने बोला है ना, सोलह सौ और एक हजार जब मैंने यहाँ पे बोला तो सोलह सौ जो बताया है किसका बताया, पहले फाउंडेशन का आएगा और देन किसका आता है यहाँ पे एक हजार जो आता है सर्टिफाइड का आता है। तो ये सोलह सौ और जो एक हजार दिए गए किसमें दिए गए, तो किसमें दिए गए मीटर में दिए गए यहाँ पे, ध्यान रखना ये डिस्टेंस किसमें दी गई यहाँ पे मीटर में ही दी गई है। तो कोल क्रॉप के लिए पूछा है तो स्पेशली क्या आएगा एक हजार आएगा, सोलह सौ तो ऑप्शन में यदि दिया भी रहता है तो कोई दिक्कत नहीं, तो हमारा तो यहाँ पे सर्टिफाइड पूछा गया है ना यार, हमारा क्या पूछा गया है सर्टिफाइड पूछा गया है यहाँ पे, ठीक है। जैसे मैंने आपको क्लास में भी बताया था सभी लोगों को, आई थिंक सभी लोगों ने इसको ध्यान में भी रखा होगा कि हाँ सर ने कुछ ऐसी स्लाइड हमको यहाँ पे बताया था। ध्यान रखना कि आप लोगों को एक बात को जरूर यहाँ पे ध्यान रखना सभी लोग कि वहाँ पे जो वैल्यू आप लोगों को दिया गया है वो किसमें यहाँ पे दिया गया है। तो वैल्यू देखो यहाँ पे किसमें दिया गया है, मीटर में दिया गया। हो सकता है कि एग्जाम में सेंटीमीटर पूछ सकता है, ऐसा क्वेश्चन तो बना तो नहीं है, लेकिन एक पॉसिबिलिटी है बनने की और ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो देखो जो सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप की बात करेंगे, एक बार इसको क्विकली रिविजन सभी लोग एक बार पॉज कर ले इसको एक मिनट के लिए और पूरा अच्छे से इसको रिविजन कर ले। जिन लोगों के पास नहीं लिखा है स्क्रीनशॉट ले ले इसका यहाँ पे, और जिन लोगों ने पढ़ रखा है ऑलरेडी वहां पे तो एक बार अच्छे से इसका रिवीजन करना है। यहाँ पे एक मिनट के लिए पॉज करें वीडियो को और अच्छे से इसको रिमेंबर कर ले। सारी चीजें आप लोगों को याद भी होती जाएगी कि हाँ बढ़िया से हमको रिमेंबर हो रहा है, क्विकली रिमेंबर हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो देखो राइस वीट बार्ली ओट की बात करेंगे जो हमारे सेल्फ पॉलिनेटेड होते हैं, ग्राउंडनट सोयाबीन की बात करेंगे तो इनके लिए जो आइसोलेशन जो डिस्टेंस वगैरह होती है वो कितना रखा जाता है, मतलब आइसोलेशन डिस्टेंस में हम क्या करेंगे कि सीड को हम प्योर रखते, कीपिंग करके रखते, keeping of true type of seed यहाँ पे, that is called isolation distance यहाँ पे, ठीक है। तो राइस वीट बार्ली ओट की बात करेंगे तो थ्री थ्री मीटर यहाँ पे रखा जाता है, दोनों में से कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे, जो ऑलरेडी मैंने बताया है। पर्ल मिलेट के हाइब्रिड में आप सभी बच्चे यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि पर्ल मिलेट के हाइब्रिड में देखो कितना दिया है, एक हजार और दो सौ दिया है, एक हजार दो सौ और एक हजार आठ सौ, एक हजार दो सौ, एक हजार आठ सौ। तो एक हजार दो सौ पर्ल मिलेट के हाइब्रिड के लिए और ऑनियन के लिए बात करेंगे तो एक हजार आठ सौ, एक हजार दो सौ, एक हजार आठ सौ ऑनियन के लिए एक हजार आठ सौ जाएगा। केबेज के लिए सबसे ज्यादा बताया था सोलह सौ और कितना बताया था एक हजार यहाँ पे बताया था। चार सौ दो सौ की बात करेंगे ओकरा के लिए कितना आ जाएगा चार सौ और कितना आ जाएगा यहाँ पे दो सौ, मतलब फोर हंड्रेड और कितना आ जाएगा यहाँ पे टू हंड्रेड आता है। देखो फोर हंड्रेड टू हंड्रेड काफी यहाँ पे दिया है, फोर हंड्रेड और टू हंड्रेड यहाँ पे काफी दिया गया है यहाँ पे, तो ओकरा का तो दिया ही है, as well as rapeseed and mustard का भी दिया गया है यहाँ पे, मेज सोरगम और कैरेट का भी दिया गया है। कैरेट को भी सभी बच्चे यहाँ पे ध्यान रखेंगे, कैरेट का काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में काफी इसके चांसेस यहाँ पे बनते कैरेट के, है ना।
कैरेट के काफी चांसेस बनते हैं कि जो कैरेट वगैरह होगा इसका कितना होगा, तो कितना कितना होगा 400 और कितना होगा 200 के समथिंग होता है। कॉटन के हाइब्रिड की बात करेंगे तो 50 और कितना होगा 30 होगा। बाकी तो ठीक ही, एक बार देख लीजिएगा यहाँ पे, है ना, जो बच्चे बाकी जो रेड कलर से ऑलरेडी मैंने करके रखे हैं ये काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इसकी ज्यादा पॉसिबिलिटी यहाँ पे बनती है। यहाँ पे तो कर लोगे अच्छे से, सभी बच्चे बोलेंगे येस या नो कि बोलोगे जी सर हम लोग अच्छे से इसको यहाँ पे कर लेंगे। कर लोगे ना? हाँ जी। I hope सभी मतलब काफी लोगों को याद भी चीजें होगी यहाँ पे, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। यहाँ पे most efficient irrigation method of an orchard under water scarcity condition. देखो ऑर्चिड कंडीशन यहाँ पे टर्म में दे दिया है और एक और टर्म में दिया है यहाँ पे वाटर स्कैर्सिटी दिया, दे दिया। वाटर स्कैर्सिटी मतलब क्या होता है, वाटर की डिफिशियंसी। सर आपने तो यहाँ पे कोई दू-, दूसरी तस्वीर लगा दी, फोटो लगा दिया है यहाँ पे, फोटो पे मत जाइए, फोटो एक्चुअल में मैं कुछ चीजें याद करने के लिए लगा देता हूँ वहाँ पे, क्या है ना, ताकि आप लोगों को वहाँ पे एक्सप्लेनेशन दे सकूँ, वहाँ पे नई चीजें बता सकूँ, इस कारण मैं लगा देता हूँ ताकि आप लोगों को नए नए क्वेश्चन यहाँ पे पता चले। तो आप लोग ध्यान रखना कि यदि ऑर्चिड के लिए बात करेंगे तो ऑर्चिड के लिए सबसे बेस्ट मेथड कौन सी होती है, रिंग मेथड होती है। ऑर्चिड के लिए सबसे बेस्ट मेथड कौन सी मानी जाएगी, रिंग मेथड मानी जाएगी। बट यहाँ पे क्वेश्चन में हमारे पास हल्का सा चेंज है भाई, ऑर्चिड तो दिया ही दिया है लेकिन साथ में वाटर स्कैर्सिटी दिया है। वाटर स्कैर्सिटी मतलब वाटर के जहाँ पे डिफिशियंसी होती है, तो उसके लिए सबसे बेस्ट जो मेथड मानी जाएगी वो कौन सी मेथड मानी जाती है, ड्रिप मेथड यहाँ पे मानी जाती है। स्प्रिंकल आपको पता है, स्प्रिंकल कहाँ पे यूज करेंगे हम लोग, जो अंडुलेटिंग एरिया होता है। अरे भाई कौन सा एरिया होता है, जो अंडुलेटिंग एरिया होता है वहां पे हम स्प्रिंकल का यूज करते हैं। रिंग मेथड जो होता है ऑर्चिड में यूज की जाएगी, है ना। बट यहाँ पे वाटर स्कैर्सिटी यहाँ पे दे दिया तो जाके हमारा राइट आंसर हमारा क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी जो होगा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर यहाँ पे माना जाएगा। फ्लडिंग वाली कंडीशन की बात करेंगे तो ये तो मोस्ट ऑफ द केस में यूज की जाती है, राइस क्रॉप में यूज की जाएगी। ऐसी कौन सी मेथड होती है कि जिसको ऑन एंड ऑफ मेथड भी बोला जाता है यहाँ पे, है ना। ऑन एंड ऑफ मेथड जो होगा, जब पूछा जाएगा कि बताओ किसको बोला जाएगा, तो सर्ज इरिगेशन जो होता है इसको ऑन एंड ऑफ मेथड भी यहाँ पे बोला जाता है। क्यों इसको ऑन एंड ऑफ मेथड बोला जाता है, इस कारण से यहाँ पे बोला जाता है ऑन एंड ऑफ। देखो ये हमारी क्या जा रही है, जिस सपोज करें हमारी ये मेन मेन क्या जा रही है, हमारी ड्रिप है यहाँ पे, मेन हमारी जो मतलब पाइपलाइन है यहाँ पे ड्रेन्स है, और इस ड्रेन्स में पूरी तरीके से वाटर भरा हुआ है। अभी एक हमारे खेत की पाली बनी हुई है, इसमें पानी जा रहा है यहाँ पे, ये ना, इसमें हमारा पानी जा रहा है। तो हम क्या करेंगे, कभी इसमें हम पानी देंगे तो इसमें नहीं देंगे, फिर इसमें देंगे, इसमें नहीं देंगे, फिर इसमें देंगे, फिर इसमें नहीं देंगे, मतलब इस प्रकार से कभी मतलब इसको छोड़ते एक को छोड़ते जाते हैं हम लोग, अल्टरनेटिव करते हैं। तो जब अल्टरनेटिव करते हैं तो इस कारण से इसको हम क्या बोलते हैं, on and the off method भी बोलेंगे। तो कभी मतलब क्वेश्चन है ना डायरेक्ट बन जाता है कि बताओ ऐसी कौन सी मेथड होती है कि जिसको ऑन एंड ऑफ मेथड के नाम से भी जानते हैं हम लोग, तो किसको जानते हैं, सर्ज इरिगेशन को हम लोग जानेंगे। Flooding method most important rice के लिए यहाँ पे मानी जाएगी, सभी लोग यहाँ पे ध्यान रखना। एक क्वेश्चन और बनता है यहाँ पे कि जो क्या होते हैं हमारे जो सॉइल वगैरह होते हैं ना, सॉइल की मतलब उसको रिक्लेमेशन के लिए पूछा जाता है कि जैसे आपने देखा होगा कि पीएच की बात करेंगे तो पीएच कहाँ से स्टार्ट होता है, 0.0 से, और कहाँ तक जाता है आपका 7.0, और 7.0 से कहाँ तक जाता है 8.5, और 8.5 तक कहाँ तक जाता है 14.0 तक जाता है। तो आपको सभी को पता है यहाँ पे कि ये हमारी सॉइल कौन सी होती है, एसिड सॉइल। अरे ये से नो, ये हमारी कौन सी सॉइल हो गई, ये हो गई हमारी सेलाइन सॉइल हो जाती है। और ये वाली सॉइल कौन सी हो जाती है, हमारी अल्कलाइन सॉइल हो जाती है, है ना, अल्कलाइन सॉइल। तो आपको पता है कि एसिड सॉइल को रिकमेंडेशन करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, यहाँ पे लाइम का यूज करते हैं। इसके लिए हम किसका यूज करते हैं यहाँ पे, लाइम का हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं, जिसको सी ए ओ के नाम से भी जानेंगे। सलाइन सॉइल में सबसे बेस्ट क्या माना जाता है, एफ I am माना जाता है। या तो एफ I am नहीं देता है तो हम लोग क्या करेंगे, एक बार एक मेथड का यूज किया जाता है, वो कौन सी मेथड होती है यहाँ पे, फ्लडिंग इरिगेशन किया जाता है। तो पूछेगा कि सलाइन सॉइल को रिक्लेमेशन करने के लिए कौन सी सबसे अच्छी मेथड मानी जाएगी, तो आप लोग ध्यान रखना फ्लडिंग। फ्लडिंग से क्या होगा यहाँ पे कि हम पानी जैसे ही भरेंगे, अरे क्या भरेंगे हम लोग, पानी भरेंगे, तो पानी भरने से क्या होगा कि सारे के सारे जो भी साल्ट वगैरह जो रहेंगे ये क्या हो जाते हैं यहाँ पे सॉल्युबल हो जाएंगे, और जैसे सॉल्युबल हो जाएंगे तो रूट जोन से नीचे हो जाएंगे। तो जितने भी साल्ट वगैरह रहेंगे जब रूट जोन से नीचे चले जाते हैं तो उसके लिए हम एक टर्म यूज करते हैं जिसको हम क्या बोलेंगे, लीचिंग हम लोग बोलते हैं यहाँ पे। तो ध्यान रखना है कि लीचिंग जो होता है स्पेशली सबसे अच्छा माना जाता है सलाइन सॉइल को रिकमेंडेशन करने के लिए। बाकी अल्कलाइन सॉइल के लिए बात करेंगे तो अल्कलाइन सॉइल को रिकमेंडेशन करने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा, यहाँ पे जिप्सम का यहाँ पे यूज यहाँ पे किया जाता है। सभी बच्चे ध्यान रखेंगे, जिप्सम जो होता है, जिप्सम यदि ऑप्शन में नहीं दिया रहता है तो फिर हम लोगों को आयरन पायराइट का हम लोगों को यूज करना पड़ता है। आयरन पायराइट भी लिख लेना कि जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम एफ ई एच टू के नाम से भी जानते हैं। आयरन पायराइट जो होता है उसको एफ ई एच टू के नाम से भी हम लोग जानेंगे। तो आयरन पायराइट का यूज जो होता है अल्कलाइन सॉइल में भी किया जाता है। सेलाइन सॉइल के लिए फ्लडिंग सबसे बेस्ट माना जाएगा, जिससे क्या होगा, लीचिंग हो जाएगा, एफ I am भी किया जाएगा, और एसिड सॉइल को सुधारने के लिए लाइम का यहाँ पे यूज यहाँ पे किया जाएगा। ठीक, क्लियर सभी लोगों को ये ना कि बोलोगे जी सर, बहुत ही अच्छे से हम लोगों को क्लियर हो चुका है। अटेंडेंस लगा दिया आप लोगों ने। सबसे पहले आओ तो अपने अटेंडेंस लगाया करो। कितने बच्चे जिन्होंने अभी तक अटेंडेंस नहीं लगाई, जल्दी से आप सभी बच्चे अटेंडेंस लगाए, है ना, फिर हम लोग क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं हम लोग, ठीक है। अच्छा, पढ़ने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताओ। यहाँ पे सात सेशन हो चुके हैं, हमारे सातवां सेशन चल रहा है यहाँ पे। आप लोग बताना कमेंट बॉक्स में कि सेशन कैसा लग रहा है, प्लीज यार, है ना, प्लीज। देखो मैं प्लीज बोल रहा हूँ, है ना, स्पेशली आप लोगों के लिए यार के मतलब देखो मैं आप लोगों के लिए कुछ कर रहा हूँ यहाँ पे, तो एक मेरे को भी लगना चाहिए अंदर से यार कि हाँ डेफिनेटली मतलब मैं आप लोगों के लिए कुछ कर रहा हूँ यहाँ पे, है ना। नहीं तो पता चले कि मैंने सेशन ले लिया, आप लोगों ने देख लिया, नोट वहाँ पे कर लिया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप लोग जरूर कमेंट मतलब कमेंट में ड्रॉप कीजिए यार, है ना, कि मतलब हाँ सर हमको क्या दे रहे हैं यहाँ पे, है ना। तो उस सेशन का अच्छे से एक लाभ उठाइए हम वहाँ पे सभी बच्चे।
कमेंट जरूर करेंगे यहाँ पे, ऐसा नहीं सोचेंगे तो हम लोग कमेंट नहीं करेंगे। सभी बच्चे एक कमेंट करें वहाँ पे कि सेशन कैसा लग रहा है, ताकि मेरे को भी एक मनोबल अंदर से बढ़े कि नहीं मैं आप लोगों को जो दे रहा हूँ एकदम सही चीजें वहाँ पे दे रहा हूँ, बहुत ही अच्छे से आप लोगों को क्लेरिफाई वहाँ पे कर रहा हूँ वहाँ पे, है ना। तो लिटरली मैं बता रहा हूँ ये सेशन में, मतलब मैं सेशन अब दस तारीख को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन डालूँगा इसको बारह बजे, मतलब बारह तारीख को मैं डालूँगा वहाँ पे दिवाली के दिन, है ना। मैं स्पेशली मतलब आज ही घर के लिए निकल रहा था, लेकिन नहीं मेरे को लगा कि नहीं मैं बच्चों के लिए थोड़ा एक दो दिन के लिए कुछ एक्स्ट्रा चीजें लेके चले जाता हूँ ताकि घर से नहीं हो पाएगा, मैं जल्दी आ जाऊंगा वहाँ पे, है ना। तो मैं दस तारीख को अभी ग्यारह बज के उनतीस मिनट को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ यहाँ पे, है ना। तो प्लीज मेरे को बताइए सेशन कैसा लग रहा हो। यदि किसी की नीड भी पड़ती है यहाँ पे कि नहीं सर आप इस चीज को वहाँ पे मतलब ये कुछ यदि चीजें एक्स्ट्रा ऐड करना रहेगा तो मेरे को पर्सनली मैसेज करें वहाँ पे कि सर इन चीजों को भी आप बताइए वहाँ पे। लेकिन सेशन कैसा लगता है ये आप लोग कमेंट में ड्रॉप कीजिए वहाँ पे। सभी बच्चे करेंगे नहीं करेंगे पर बताओ कि जी सर हम लोग बहुत उपयोग कर रहे हैं। तो सभी लोग करना अच्छे से करना वहाँ पे, मेरे को पता चलना चाहिए कि सातवें लेक्चर में मैंने आप लोगों से यहाँ पे पूछा था, बाकी फिर मैं नहीं पूछूंगा, वहाँ पे कंटिन्यूसली सेशन को मेंटेन रखूंगा। तो प्लीज सभी लोग बताओ कि सेशन आप लोगों को यहाँ पे कैसा लगा है यहाँ पे, और अच्छा लगता हो तो अपने दोस्तों की भी हेल्प कीजिए, उनको बोलो कि सर का सेशन देखे, काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहेगा, ठीक है। चलिए तो ये तो हमारी हो गई बातें जो मैंने कुछ फीडबैक मैंने आप लोगों से मांगा है, तो आप लोग देखते हैं कैसे क्या फीडबैक यहाँ पे देते हैं। तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर जो बन जाएगा यहाँ पे ड्रिप इरिगेशन, हमारा ड्रिप मेथड यहाँ पे हमारा राइट आंसर यहाँ पे बनेगा। देखो यदि आपको पता बताया भी था प्रीवियस सेशन में कि जो स्प्रिंकल अंडुलेटिंग के लिए तो यूज होता ही है, साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना वहां पे कि जो क्या होता है आपके जो सेलो जो सेलो एरिया होता है, सेलो एरिया वही अंडुलेटिंग वाला, तो इसके लिए भी स्प्रिंकल का यहाँ पे यूज यहाँ पे किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पे बहुत ही बढ़िया कि destructive insecti and sorry insect and pest act was passed, जिसको हम क्या बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में इसको हम दीपा के नाम से जानते हैं, है ना। शॉर्ट फॉर्म में हम किस नाम से जानते हैं इसको, दीपा के नाम से जानते हैं, डी आई पी ए के नाम से जानेंगे, destructive insecticide and pest act, जो कब पास्ड हुआ था। देखो पास्ड पूछा है यहाँ पे, तो पास्ड कब हुआ था यहाँ पे ध्यान रखना, सभी बच्चे ध्यान रखेंगे 1940 में पास हुआ था। और इसको जो इनेक्टेड किया गया था, सब लोग ये भी इस बात को भी ध्यान रखना कि इसको जो इनेक्टेड किया गया था वो कहाँ पे कब किया गया था, 1968 में इसको इनेक्टेड किया गया था। और इसको अमेंडमेंट जो किया गया था वो 1972 में किया गया था, 1972 में अमेंडमेंट किया गया था। और इनेक्टेड जो हुआ था वो 1968 में आया था कि भाई जो भी मतलब कितना कितना हमको यूज करना चाहिए यहाँ पे, कौन से क्रॉप में कितना यूज करना चाहिए, और जो भी इसके क्या होते हैं कुछ लॉ के अंतर्गत इसकी चीजें ध्यान मतलब इसको ध्यान में रखा गया था यहाँ पे कि ज्यादा यूज नहीं करना चाहिए, तो यूज करने से मतलब ह्यूमन की बॉडी के लिए भी हार्मफुल होंगे, एनिमल के लिए भी हार्मफुल माने जाएंगे, तो काफी को बैन भी कर दिया था यहाँ पे।
ठीक है, तो इस कारण से क्या आता है, इस लॉ को यहाँ पे लगा मतलब पारित किया गया था। तो डिस्ट्रक्टिव इंसेक्टिसाइड एक्ट पास को ध्यान रखना है यहाँ पे, है ना, सभी बच्चे इसको ध्यान रखेंगे। पास तो पास 1914 में हुआ था और इनेक्टेड हुआ था 1968 में और अमेंडमेंट किया गया था 1972 में यहाँ पे किया गया था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। वहां पे which of the following is most suitable radiation for disinfection of food. Food को डिसइंफेक्शन करने के लिए वहां पे सबसे ज्यादा कौन सी रेडिएशन का यूज किया जाता है? यहाँ पे अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का यूज किया जाएगा, अल्फा का, बीटा का या फिर गामा का यहाँ पे यूज यहाँ पे किया जाएगा। यहाँ पे तो सबसे ज्यादा जो यूज किया जाता है किसका किया जाता है, गामा रेस का यूज किया जाता है। और गामा रेस जो लेती है वो किससे निकलती है, कोबाल्ट 60 एक अच्छा सोर्स माना जाता है। तो सभी बच्चे ध्यान रखेंगे कि फूड के इन्फेक्शन को यदि हम डिसइंफेक्शन यदि उसको करना है वहां पे, यदि उसको रोकना है हम लोगों को वहां पे, तो सबसे ज्यादा यूज किसके किया जाता है यहाँ पे, गामा रेस का यहाँ पे यूज यहाँ पे किया जाएगा यहाँ पे। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। आगे चल के हम बात करेंगे growth regulator related with acid growth hypothesis. ऐसा कौन सा हार्मोन होगा कि जो एसिड ग्रोथ हाइपोथेसिस से रिलेशन बनता है यहाँ पे? तो acid growth hormone, acid growth hypothesis के बात करेंगे तो इससे हमारा जो बनेगा वो कौन सा बनेगा यहाँ पे, ऑक्सिन यहाँ पे बनेगा, है ना। इसको डायरेक्टली सभी सभी बच्चे याद कर लेंगे कि एसिड ग्रोथ हाइपोथेसिस से कौन सा हमारा हार्मोन होगा, तो ऑक्सिन ही होता है, जो उसको कुछ थ्योरी के बारे में यहाँ पे बताया था, है ना। एक बात ध्यान रखना है सभी बच्चे, एक क्वेश्चन बताना है, मतलब बताना यहीं पे बता रहा हूँ कि हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को बाहर लाने के लिए काम, मतलब कौन सा हार्मोन काम करेगा सर? हाइड्रोलाइटिक जो होता है सीड जर्मिनेशन के लिए, मतलब काम कौन करेगा यहाँ पे, जी थ्री काम करेगा। ठीक है, अच्छा आप लोग बताना है यहाँ पे कि यदि पूछेगा कि बताओ रिचमैंड एंड लैंग इफेक्ट जो होता है, है ना, रिचमैंड एंड जो लैंग इफेक्ट होगा वो कौन से हार्मोन से बनेगा? सभी बच्चे वीडियो को पोस्ट करें जल्दी। राइट आंसर हमारा क्या बनेगा? राइट आंसर हमारा बनेगा साइटोकाइनिन यहाँ पे बनेगा, रिचमैंड एंड लैंग इफेक्ट बनेगा। यदि पूछेगा बताओ कि डी ग्रीनिंग के लिए पूछा जाएगा कि बताओ डी ग्रीनिंग के लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होगा, तो डी ग्रीनिंग के लिए बात करेंगे तो डी ग्रीनिंग के लिए कौन सा होता है, जो, जो डी ग्रीनिंग के लिए काम करेगा वो कौन सा होता है, साइटोकाइनिन होगा यहाँ पे, साइटोकाइनिन होगा कि नहीं होगा यहाँ पे। डी ग्रीनिंग के लिए बात करेंगे और एक होता है यहाँ पे री ग्रीनिंग होगा यहाँ पे, है ना, गलत हो गया ना हमारा, जी हाँ बिल्कुल गलत हो गया। डी ग्रीन मतलब ग्रीन पन को हटाने के लिए जो काम करेगा वो काम कौन करेगा, सी टू एच फोर करेगा, साइटोकाइनिन नहीं करेगा। री ग्रीनिंग के लिए काम करेगा वो काम कौन करता है, साइटोकाइनिन करता है। री ग्रीनिंग मतलब साइटो मतलब पौधे को हरा बना के बना, मतलब बना के रखेगा वहां पे, है ना। तो ध्यान रखना है रीग्रीनिंग होता है और एक क्या होगा यहाँ पे डी ग्रीनिंग होगा। सभी बच्चे ध्यान रखेंगे एक बार फिर से कि डी ग्रीनिंग यदि पूछा जाएगा कि बताओ डी ग्रीनिंग के लिए क्या होगा, तो डी ग्रीनिंग के लिए जो हो जाएगा वो होता है सी टू एच फोर, मतलब ग्रीनपन को हटाया जाता है, मतलब पकाया जाता है वहां पे। और रीग्रीनिंग मतलब ग्रीनपन को फिर से लाया जाएगा वहां पे। तो रीग्रीनिंग के लिए जो यूज किया जाएगा वो किसका यूज किया जाता है यहाँ पे, साइटोकाइनिन का यहाँ पे यूज यहाँ पे किया जाएगा। तो इस बात को आप लोग जरूर यहाँ पे ध्यान रखना, रिचमैंड एंड लैंग साइटोकाइनिन से हमारा रिलेशन यहाँ पे बनता है यहाँ पे।
ठीक है, क्लियर सभी लोगों को ये से नो। सुगरकेन में जो इंटरनोड वगैरह होती है, तो ये सुगरकेन हो गया, सुगरकेन में कौन सी नोड होती है, ये इंटरनोड वगैरह होती है। ये तो हमारी कौन सी नोड हो जाती है, ये हमारी सब नोड हो जाती है। ये से नो, ये हमारी सब नोड, ये बीच की नोड कौन सी होती है, हमारी इंटरनोड वगैरह होती है। तो पूछा जाएगा कि सुगरकेन में जो इंटरनोड वगैरह होती है, इस इंटरनोड का साइज को इंक्रीजिंग करने के लिए कौन सा हार्मोन होगा। जब इंटरनोड का साइज इंक्रीजिंग हो जाएगा तो वहां पे क्या होगा, शुगर जो कंटेन होगा, मतलब सुक्रोज जो कंटेन होगा वो भी क्या हो जाएगा, एनहेंस होगा। यस या नो, सुक्रोज कंटेंट भी क्या होगा, एनहेंस होगा। तो सुक्रोज कंटेंट जब एनहेंस होगा तो उसके लिए पूछा जाएगा कौन सा हार्मोन काम करेगा, तो कौन सा हार्मोन काम करता है यहाँ पे, जो जिब्रेलिक एसिड होता है, तो यही यहाँ पे काम करेगा। यहाँ पे क्लियर से भी लोगों को यस या नो, तो बोले कि जी सर बहुत ही बढ़िया, अच्छे से हम लोगों को यहाँ पे समझ में आ चुका है। अगले क्वेश्चन की तरफ बात करेंगे यहाँ पे कि बिल्डिंग स्लो, क्या बोला है यहाँ पे कि बिल्डिंग स्लो फायर से emitting, emitting smoke in the orchard to induce the flowering in some fruit crops है यहाँ पे। जैसे स्पेशली देखा होगा कि ये हम किस किस में करते हैं, मोस्ट ऑफ द ऐसा हम करते हैं मैंगो के क्रॉप में हम करते हैं, है ना। मैंगो क्रॉप में हम क्या करते हैं कि मतलब एक डिसीज होता है, उस डिसीज का नाम क्या होता है, ब्लैक टीफ होता है। ये नो, मैंगो में डिसीज लगता है जिसका नाम क्या होता है, ब्लैक टीफ होता है। और मैंगो में जो ब्लैक टिफ होता है ये किसके कारण से होता है, बोरॉन डिफिशियंसी से होता है। इसको जरूर ध्यान रखना कि मैंगो में जो ब्लैक टिफ होता है वो किस कारण से होता है, बोरान डिफिशियंसी के कारण होता है। कभी कभार हम क्या करेंगे वहां पे, मतलब कुछ धुआं वगैरह हम जलाते हैं वहां पे, स्मोक वगैरह देते हैं वहां पे, है ना, जिससे डिसीज वगैरह अटैक ना कर पाए वहां पे। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, फायरिंग बोलेंगे, स्मोकिंग बोलेंगे, या स्मल्जिंग बोलेंगे, झुमका या टपका बोलते हैं यहाँ पे, है ना। तो ध्यान रखना उसको हम क्या बोलेंगे, स्मल्जिंग बोलेंगे। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। इसको ट्रिपल स्टार आप लोग मार लेना यहाँ पे, है ना, ट्रिपल स्टार इसको मार लेना है यहाँ पे कि इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, इसको हम स्मल्जिंग बोलेंगे। बाकी झुमका और टपका जो होता है एक मेच्योरिटी इंडेक्स को यहाँ पे डिफाइन करता है, जो स्पेशली मैंगो के लिए होता है। कभी कभार तो डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि बताओ टपका और जो झुमका होगा ये स्पेशली किसके एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है, तो दोनों के दोनों जो होते हैं ये किसके होते हैं यहाँ पे, मैंगो के ही कंसिडर किए जाएंगे। सभी चीज को ध्यान रखना जरूर से जरूर, ये चीजें काफी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो मैंगो की यदि मैं बात करूंगा यहाँ पे, तो मैंगो में यहाँ पे यदि पूछा जाएगा कि बताओ मैंगो में प्रूनिंग साउथ इंडिया में कब की जाएगी, ये काफी देखो इस क्वेश्चन यहाँ से बनते एग्जाम में है ना, लेटर में बता रहा हूँ। मैंगो में यदि पूछा जाएगा कि मैंगो में साउथ इंडिया में प्रूनिंग कब की जाएगी, तो अगस्त टू सितंबर में की जाती है, है ना, अगस्त और सितंबर में की जाएगी, जरूर यहाँ पे ध्यान रखना, अगस्त और सितंबर मैंगो की बात करेंगे। लेकिन बात करूंगा इसमें हेड, सॉरी हैंड, अपना जो हेडिंग बैक जो कटिंग होगा, हेडिंग बैक का मतलब क्या होगा कि जो अपर जो पार्ट वगैरह होता है, इस वाले पार्ट की बात करेंगे, देखो ऊपर वाला होगा, उसके नाम से स्पष्ट है हेड बोला वहां पे, तो ऊपर वाला जो पार्ट रहेगा इसको हम क्या कर देंगे, यहाँ से कट कर देते हैं यहाँ पे, है ना, इस वाले पोर्शन को हम पूरी तरीके से हम कट कर देंगे यहाँ पे, तो इसको हम क्या बोलेंगे, हेडिंग बैक कटिंग बोलेंगे, जो मैंगो में नवंबर और दिसंबर में यहाँ पे की जाती है। तो इन दोनों क्वेश्चन को सभी लोग ध्यान रखेंगे यहाँ पे कि सर हेडिंग बैक कब कटिंग कब की जाती है और मैंगो में जो प्रूनिंग की जाती है स्पेशली साउथ इंडिया में की बात करेंगे यहाँ पे, है ना, साउथ इंडिया में दिया गया है तो अगस्त टू सितंबर मंथ में यहाँ पे की जाएगी यहाँ पे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। Pollen sterility in tomato, tomato की बात करेंगे, टोमेटो में काफी चीजें अब नाम आ चुका है तो हम चीजों को यहाँ पे देख भी लेते हैं। यहाँ पे टोमेटो की बात करेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। Pollen sterility in tomato can be identify using, किस मतलब कौन सा केमिकल का हम यूज करेंगे कि टोमेटो में हम पोलन स्टेरिलिटी को आइडेंटिफाई यहाँ पे कर सकते हैं यहाँ पे, है ना। क्या केमिनोफोर आएगा या फिनोप्टो सॉरी फिनोलेप्थिन लेप्थिलिन आएगा या एसिटोकार्माइन आएगा या मिथाइल ब्लू आएगा या डीटीपी आएगा। तो राइट आंसर हमारा क्या बनेगा, एसिटोकार्माइन जो होता है इसके कारण, इसके द्वारा क्या होता है, टोमेटो में जो स्टेरिलिटी होती है उसको यहाँ पे पोलन स्टेरिलिटी को आइडेंटिफाई यहाँ पे किया जाता है। तो केमिकल काफी इंपॉर्टेंट, इसको जरूर यहाँ पे ध्यान रखना। बाकी डीटीपी की बात करेंगे तो ये एक सॉइल की मेथड होती है यहाँ पे, जो स्पेशली चार जो फोर एलिमेंट होते हैं तो फोर एलिमेंट के लिए ही की जाती है यहाँ पे। सभी बच्चे ध्यान रखेंगे, आयरन के लिए, कॉपर के लिए, मैग्नीज के लिए और किसके लिए की जाती है, जिंक के लिए की जाएगी। आयरन, कॉपर, मैग्नीज और जिंक, तो इसके लिए स्पेशली यहाँ पे डीटीपीए मेथड का यहाँ पे यूज यहाँ पे किया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और पोलन स्टेरिलिटी के लिए पूछेगा, बताओ पोलन स्टेरिलिटी के लिए कौन सा एलिमेंट रिस्पॉन्सिबल होता है, तो पोलन स्टेरिलिटी के लिए स्पेशली नॉर्मल पूछेगा तो एलिमेंट जो होगा वो कौन सा होता है, बोरॉन होता है। बोरॉन क्या करता है कि स्टेरिलिटी की जो वगैरह होते हैं उसको वहां पे कम करेगा, मतलब सेक्सुअलिटी को इनहेंस करने का जो काम करता है वो काम कौन करेगा यहाँ पे, बोरॉन ही करेगा। अच्छा, बोरिंग तो नहीं लग रहा ना सब्जेक्ट, मतलब MCQ Session बोरिंग तो नहीं लग रहा ना यहाँ पे, अच्छा लग रहा होगा है ना, ऐसा उम्मीद करता हूँ मैं आप लोगों से कि सेशन वगैरह काफी बढ़िया लग रहा होगा यहाँ पे, ठीक है। इतने अच्छा लग रहा है तो मेरे को बताना कि सर अच्छा नहीं लग रहा है, तो मैं कुछ नया ट्विस्ट उसमें ऐड करूंगा ताकि आप लोगों को लगे हाँ बहुत ही बढ़िया होगा। और डेफिनेटली यार एग्जाम ओरिएंटेड है यहाँ पे, है ना, तो डेफिनेटली सभी को अच्छा लगेगा ही, ऑब्वियसली बात है यहाँ पे। चलिए क्वेश्चन नंबर देखो हमारा शतक लगने वाला है। अब इस शतक पे है ना सभी, अभी जिन बच्चों ने भी अभी तक थम्स अप नहीं दिया है, कमेंट नहीं किया है, तो डेफिनेटली आप लोग कमेंट यहाँ पे करेंगे। हंड्रेड हमारा लगने वाला है कि हमारा शतक यहाँ पे लगने वाला है। Which enzyme is responsible for fruit softening, fruit की सॉफ्टिंग के लिए कौन सा एंजाइम रिस्पॉन्सिबल माना जाएगा यहाँ पे? तो फ्रूट की सॉफ्टिंग के लिए जो हमारा जो एंजाइम होगा उसका नाम क्या होगा, उसका जो नाम होता है यहाँ पे, जिसका नाम क्या होगा, पेक्टिनेज को आप लोग जरूर यहाँ पे ध्यान रखना। Option number C most appropriate answer माना जाएगा हमें। फ्रूट जो होते हैं उसको सॉफ्ट वगैरह कर देता है यहाँ पे, ठीक है, तो पेक्टिनेज को आप लोग जरूर यहाँ पे ध्यान रखना। अच्छा, इसके पहले हम लोगों ने टोमेटो यहाँ पे देखा था, थोड़ा जिक्र करना चाह रहा था लेकिन ध्यान से निकल गया है यहाँ पे ना, टोमेटो की बात हो गई थी। सभी लोग बच्चे ध्यान रखेंगे, टोमेटो की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वेराइटी जो होती है, काफी एग्जाम में इसके बारे में पूछा भी जाता है कि बताओ ये जो वेराइटी होती है किसकी होती है। तो टोमेटो की एक वेराइटी होती है जिसका नाम क्या होता है, फ्लेवर सेवर। अरे क्या नाम होगा, फ्लेवर सेवर को आप जरूर यहाँ पे ध्यान रखना, ये काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में देखा जा चुका है कि फ्लेवर सेवर एक वैरायटी जो मानी जाती है किसकी होती है, तो टोमेटो की ही होती है यहाँ पे, जिसको जेनेटिकली मॉडिफाई किया गया है यहाँ पे, है ना। जो कौन से डिसीज के लिए स्पेशली बनाया गया है, जो अल्जामाइर डिसीज के लिए बनाया गया, अल्जामाइर है ना, अल अल्जाइमर, ऐसे कुछ डिसीज होता है जो भूलने की बीमारी होती है यहाँ पे, है ना, उसको देख लेना है, नहीं तो मैं टेलीग्राम ग्रुप पे मेरे डाल दूंगा वहां पे। तो टोमेटो को जेनेटिकली मॉडिफाइड वैरायटी पूछेगा तो सभी बच्चे ध्यान रखेंगे फ्लेवर सेवर को, यहाँ पे फ्लेवर सेवर एक इंपॉर्टेंट वैरायटी होगा। और इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीज लगता है जिसका नाम क्या होता है, ब्लूसम एंड रॉट। सभी ने पढ़ा भी होगा कि ब्लूसम एंड जो रॉट होता है वो किसके कारण होता है, तो किसके कारण होता है, कैल्शियम के डिफिशियंसी के कारण होता है। ब्लूसम एंड रॉट कैल्शियम की डिफिशियंसी। एंड टोमेटो क्रैकिंग भी कभी कभार पूछ लिया जाता है कि बताओ टोमेटो क्रैकिंग किस कारण से होता है, तो टोमेटो में जो क्रैकिंग होगा ये भी किस कारण से होता है, बोरान डिफिशियंसी के कारण भी होता है। कभी कभार ये भी पूछ लिया जाता है कि कैट फेस जो होता है, कैट फेस किस कारण से होता है। कैट फेस एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है, जैसे कैट का मुंह होता है ना, तो वैसे ही टोमेटो हो जाता है वहां पे, तो जो किस कारण से होता है, टेम्परेचर के फ्लक्चुएशन के कारण होता है। टेम्परेचर कम या ज्यादा हो जाएगा तो उसमें क्या होता है, कैट फेस हो जाता है। और एक होता है पफिनेस भी होता है, जैसे आपने देखा होगा टोमेटो को देखा होगा, सपोज करो टोमेटो है तो इसके राइट साइड में इस प्रकार से बने रहते हैं यहाँ पे, है ना, तो यहाँ पे जो बने रहते हैं ना तो ये खाली रह जाते हैं यहाँ पे, इसको बोलते हैं हम लोग पफिनेस बोलते हैं यहाँ पे। तो टोमेटो में कभी कभी पूछ लिया जाता है कि बताओ जो पफिनेस होता है, सबसे पहली बात ये भी ध्यान रखो कि पफिनेस किसका फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर यहाँ पे माना जाता है। तो पफिनेस जो होता है टोमेटो का ही होता है, और पफिनेस किस कारण से होता है, पुअर पॉलिनेशन के कारण होता है। इसका रीजन भी देख लेना कि जो पफिनेस होता है वो किस कारण से होता है, पुअर पॉलिनेशन के कारण ही होता है यहाँ पे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, बाकी तो आप लोगों को सभी सभी चीजें पता ही है। एक मेरी रील आ रही है स्पेशली टोमेटो के ऊपर, आप लोगों को पता चल जाएगा वहां पे, ठीक है। चलिए, which enzyme रिस्पॉन्सिबल, ये तो हो चुका है। लास्ट हमारा क्वेश्चन, जो लास्ट नहीं, हंड्रेड हमारा सौवा नंबर, मतलब हंड्रेड नंबर का हमारा क्वेश्चन, इसी के साथ हमारा शतक भी यहाँ पे लग जाता है और हमारा शतक यहाँ पे हमारा कंप्लीट होता है। Vector of pigeon pea sterility mosaic virus, यहाँ पे पिजन पी में जो स्टर्लिटी मोजेक वायरस होता है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है कभी कभार pigeon pea sterility mosaic virus, ऐसा भी दे दिया जाता है, तो कंफ्यूजन ना होना, है ना। Pigeon pea sterility mosaic virus जो होगा ये किस कारण से होता है, तो ये होता है यूरोफाइड माइट के कारण होता है। ये नो, ये किस कारण से होता है, यूरोफाइड माइट के कारण होता है। और यूरोफाइड जो माइट होगा उसका नाम क्या होता है, एसेरिया केजिनी को आप लोग यहाँ पे ध्यान रखना, काफी इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ बहुत ही बढ़िया हमारा यहाँ पे शतक जो होता है, शतक हमारा यहाँ पे क्या होता है, कंप्लीट होता है हमारा शतक यहाँ पे, है ना। सभी बच्चे बात सब करेंगे कि बहुत ही बढ़िया सर आज हमारा शतक कंप्लीट हो गया। धीरे धीरे हम और भी यहाँ पे शतक बनाते जाएंगे, दोहरा शतक, तेहरा शतक, है ना, इस प्रकार से हम लोग कंटिन्यू करते जाएंगे। बस आप लोगों का साथ मेरे को चाहिए, डेफिनेटली आप लोगों के लिए मैं पूरा डेडिकेशन यहाँ पे करूंगा, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो शतक हमारा लग चुका है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग यहाँ पे बढ़ते हैं।
चलिए अब देखो पिजन पी की बात करेंगे तो यहाँ पे पिजन पी से, हाँ पिजन पी से कभी कभार एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। एक इसकी फेमस वैरायटी होती है, सभी बच्चे ध्यान रखेंगे, जिसका नाम क्या होता है, उपास 120। इसको पढ़ते हैं यहाँ पे UPAS, है ना, उपास 120 इसको पढ़ते हैं कि उपास 120 किसकी फेमस वैरायटी होती है, तो किसकी वैरायटी होती है यहाँ पे, पिजन पी की ही वैरायटी होती है। यहाँ पे पिजन पी जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं, रेड ग्राम भी बोलते हैं। यहाँ पे पिजन पी को हम क्या बोलते हैं, रेड ग्राम पूछा जाता है। तो रेड ग्राम में पूछे कभी कभार जर्मिनेशन में पूछ लिया जाता है कि एपीजीएल हाइपोजियल होगा, तो बताया भी था तीनों पी को छोड़ना है, मतलब चिक पी पी और पिजन पी आ जाता है, तीनों पी को छोड़ेंगे मतलब जर्मिनेशन कौन सा होता है, हाइपोजियल जर्मिनेशन इसमें यहाँ पे पाया जाता है। जर्मिनेशन के ऊपर मैं क्वेश्चन आपको बताऊंगा बाद में। अभी हम यहाँ पे आ जाते हैं, Bordeaux mixture was successfully in which disease? Bordeaux mixture को जो बनाया था सबसे पहली बार कौन से डिसीज के लिए इसको सक्सेसफुली यहाँ पे बनाया गया था, तो ध्यान रखना बॉर्डोक्स मिक्सचर को सबसे पहली बार जो बनाया था वो किसके लिए बनाया था, डाउनी मिल्ड्यू ऑफ ग्रेप के लिए यहाँ पे बनाया था, है ना। डाउनी मिल्ड्यू ऑफ ग्रेप के ऊपर एक साइंटिस्ट थे जिसका नाम क्या है, professor P M A Millardet, है ना, पी एम ए मिलार्डेट। इन्होंने कहाँ पे बनाया था, फ्रांस में बनाया था, है ना, फ्रांस में बनाया था इन्होंने यहाँ पे सबसे पहली बार बॉर्डोक्स मिक्सचर को, जो ग्रेप की पावर, ग्रेप की डाउनी मिल्ड्यू डिसीज के लिए। देखो भूलिएगा मत, यहाँ पे जब आप लिखते हैं ना बॉर्डेक्स लिखते हो तो बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कंफ्यूज हो जाते हैं एग्जाम में कि सर पाउडरी आएगा या डाउनी आएगा। तो देखो एक ऐसा ब्रह्मास्त्र दे रहा हूँ, कभी लाइफ में नहीं भूलोगे वहां पे। तो बॉर्डेक्स में डी आता है तो ध्यान रखना डी से क्या आ जाता है आपका डाउनी मिल्ड्यू ऑफ ग्रेप। ये तो पता है ग्रेप में लगेगा, तो ग्रेप में डाउनी या पाल्डियो आएगा, तो बोर्डेक्स में डी आएगा तो डी से क्या लिखना है, डाउनी मिल्ड्यू ऑफ ग्रेप को आप लोग यहाँ पे ध्यान रखना। तो ये तो एग्जाम ओरिएंटेड, और जितने भी ध्यान रखना कि जितने भी हमारे डाउनी मिल्ड्यू होती है कोई हमारा एक्सेप्शन नहीं है, all downy mildew is caused by fungus, है ना। जितने भी डाउनी मिल्ड्यू होंगे सभी के सभी फंगस के कारण होते हैं। और डाउनी मिल्ड्यू ग्रेप जिसका नाम क्या होता है, प्लाज्मोफोरा विटिकोला जो इसका नाम होता है। और ग्रेप की यदि हम बात करेंगे पाउडर मिल्ड्यू जो होता है उसका नाम क्या होता है, यूनिसिनुला, यूनिसिनुला नेक्टर होता है, है ना। यूनिसिनुला जो नेक्टर होता है ये ग्रेप की पाउडर मिल्ड्यू का नाम होगा। और डाउनी को आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा। यहाँ पे ग्रेप की यदि मैं बात करना चाहूँ, यहाँ पे ग्रेप जो होता है इसकी मतलब एक वैरायटी होती है सीडलेस, जिसका नाम क्या होता है थॉमस सीडलेस। ग्रेप जो फ्रूट ऑफ टाइप होता है जिसका नाम क्या होता है पेरिकार्प होगा, है ना। और इसका जो एडिबल पार्ट होगा वो क्या होता है, पेरिकार्प एंड प्लेसेंटा होता है। इसका edible part pericarp placenta berry के अंतर्गत आएगा। थॉमस सीडलेस एक सीडलेस वेराइटीज की मानी जा रही है। पूछा जाएगा बताओ ग्रेप की कौन सी वैरायटी है कि जो सीडलेस मानी जाएगी, तो थॉमस सीडलेस ही यहाँ पे माने जाते हैं। बॉर्डक्स मिक्सचर का ध्यान रखना है, इसका नेचर पूछा गया था, है ना। इसका नेचर कैसे होता है, स्लाइट एसिडिक इसका नेचर होता है, मतलब स्लाइट एसिडिक कंडीशन में हम लोग इसको यूज करेंगे यहाँ पे।
कभी ऐसा पूछ लिया जाएगा तो इसका नेचर कैसे होता है, तो स्लाइट एसिडिक, सभी लोग इसको यहाँ पे ध्यान रखेंगे। तो क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इसको इंपॉर्टेंट में भी मोस्ट इंपॉर्टेंट इसको यहाँ पे बना लीजिए यहाँ पे, है ना, इंपॉर्टेंट में भी मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी बच्चे इसको यहाँ पे बना लेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं, which of the flowering culti, cultivars of papaya gynodioecious. देखो पपाया की अलग अलग वैरायटी होती है, मतलब डायसिस भी होता है, गाइनोडाइसिस वैरायटी होती है। जैसे पपाया में क्या होता है, मेल और फीमेल अलग अलग होते हैं। कभी कभार क्या होता है कि एक ही प्लांट जो होता है उसी के ऊपर क्या पाया जाता है, मेल और फीमेल पे देखने को मिलता है यहाँ पे, है ना। एक ही जो होता है तो एक ही प्लांट के ऊपर दो फीमेल भी पाई जाती है, तो इस कारण से उसको हम क्या बोलते हैं, गाइनोडाइसिस। तो कुछ वैरायटी जो पाई जाती है यहाँ पे, जो गाइनोडाइसिस वैरायटी होगी जिसका नाम क्या होता है, पूसा मैजिस्ट्री। बाकी इसको यहाँ पे ध्यान रखना है, ये सारी के सारी जो वैरायटी होती है ये वैरायटी कैसी होती है, हमारी डायोसियस वैरायटी होती है यहाँ पे। इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ इनमें से ऐसी कौन सी वैरायटी होती है कि जो पोर्ट गार्डन के लिए सुटेबल मानी जाती है। पोर्ट गार्डन है ना, पोर्ट गार्डन के लिए सुटेबल मानी जाएगी, पोर्ट गार्डन में लगाई जाती है, मतलब जो गमले वगैरह होते हैं घर में वहां पे इसको लगाया जाता है पर्टिकुलर, है ना, छोटे से एरिया में लगा दिया जाता है वहां पे। और ऐसी होती है बहुत ही ड्वार्फ वैरायटी होती है, किसी वैरायटी होगी बहुत ही ड्वार्फ वैरायटी मानी जाएगी। और उसका स्पेसिंग जो होगा 1.25 इंटू 1.25 है ना, 1.25 इंटू 1.25 मीटर स्क्वायर में रखा जाता है यहाँ पे। जब 1.25 में रखा जाता है तो उसकी जो प्लांट पॉपुलेशन होती है 6400 प्लांट आते हैं। कितने प्लांट आएंगे एक हेक्टर में? 6400 प्लांट पर हेक्टर के हिसाब से आते हैं वहां पे। और उस वैरायटी जो होती है उसको हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, जो म्यूटेशन के माध्यम से यहाँ पे डेवलप की गई। बिल्कुल आप लोग समझ गए यहाँ पे कि पपाया की ऐसी कौन सी वैरायटी है कि जो म्यूटेशन के माध्यम से डेवलप की गई है, तो जिसका नाम क्या होता है यहाँ पे, पूसा नन्ना को ही आप लोग यहाँ पे ध्यान रखना है। ये काफी इंपॉर्टेंट वैरायटी मानी जाएगी यहाँ पे। और इस वैरायटी को भी ध्यान रखना कि पूसा जाइंट जो होगा इसका यूज किया जाता है टूटी फ्रूटी बनाने में यूज किया जाता है। क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पे कि बताओ पपाया की ऐसी कौन सी वैरायटी होगी कि जिसका यूज टूटी फ्रूटी बनाने में किया जाएगा। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, टूटी फ्रूटी को मत भूलना, काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि पपाया की ऐसी कौन सी वैरायटी है कि जिसका यूज टूटी फ्रूटी बनाने में किया जाएगा। तो पूसा जाइंट को सभी लोग यहाँ पे ध्यान रखेंगे। And candies use the canning industry, canning industry में भी काफी इसका यूज किया जाएगा। गुड विंड रेसिस्टेंट के लिए भी अच्छी मानी जाती है। साथ में बात करेंगे Pusa Nanna extremely dwarf और suitable for H D P high density planting, मतलब बहुत ही छोटे पास पास इसको यहाँ पे लगाएंगे। और ऑलरेडी आई हैव टोल्ड कि पोर्ट गार्डन में भी इसका काफी यूज यहाँ पे किया जाएगा। बाकी already I have told about plant population, plant population या वी कैन से स्पेसिंग। तो स्पेसिंग कितना होगा, 1.25, 1.25 मीटर स्क्वायर। प्लांट पॉपुलेशन कितने आएंगे एक हेक्टेयर में, 6400 प्लांट, प्लांट इसके यहाँ पे आएंगे। तो दोनों के दोनों क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, एग्जाम ओरिएंटेड है। सभी बच्चे ध्यान रखेंगे यहाँ पे जितनी भी चीजें मैंने आप लोगों को अब बता दी यहाँ पे।
ठीक है, तो ऑलरेडी हमारा टाइम ऐसा लगता है कि हो चुका है यहाँ पे, है ना। तो कितने होंगे हमारे, चलिए इसका क्वेश्चन आप लोगों को इसको आंसर जो रहेगा इसको आप लोगों को बताना है, यहाँ पे कमेंट में ड्रॉप करना है यहाँ पे कि गांधी सागर डैम जो होगा, हालांकि हमें समय समय हो चुका है, देखो क्या रहता है समय का ध्यान ना दो, है ना, अभी भी समय को बढ़ा भी दूंगा, अभी तो मैं क्वेश्चन पे डिस्कशन पे करता हूँ यहाँ पे कि जितना हम क्वेश्चन डिस्कशन कर सके कि जो मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा चीजें बता रहा हूँ ना यहाँ पे, वो हमारे एग्जाम में आने जैसे लगे, क्वेश्चन ऐसे आए या न आए ये कोई गारंटी नहीं है, हाँ, लेकिन ऐसे क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम में जो दूसरे में रिलेवेंट बता रहा हूँ वैसी पॉसिबिलिटी ज्यादा यहाँ पे बनेगी। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है, यहाँ पे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप करना है कि इसका राइट आंसर क्या आएगा, और उसके साथ ये भी बताना है कि आज का सेशन हमारा जो सेशन हमारा चल रहा है one two three four five six seven, आज हमारा सातवां दिन जो कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे, तो सेशन कैसा लगेगा कमेंट में सभी लोगों को ड्रॉप करना है, ताकि मेरे को भी लगे कि हाँ मैं आप लोगों के लिए जो मेहनत कर रहा हूँ बहुत ही बढ़िया और अच्छे से मेहनत कर रहा हूँ, ताकि आप लोगों के लिए इन फ्यूचर बेनिफिट होने वाला है यहाँ पर, ठीक है। और बाकी तो ठीक ही है यहाँ पे, है ना। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में। कीप इट अप, सभी लोग मेंटेन करके रखिए। यदि सेशन अच्छा लगता हो तो अपने दोस्तों को भी यहाँ पे सेंड कीजिए, ठीक है। दिवाली की आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं, है ना। अच्छे से एंजॉय कीजिए वहाँ पे सेशन, मतलब जो भी फेस्टिवल वगैरह मनाइए, अपनी फैमिली के साथ हैप्पी रहिए। मेरा ब्लेसिंग आप लोगों के साथ है कि आने वाली जो दिवाली रहेगी, नेक्स्ट दिवाली आप लोग एकदम बहुत ही बढ़िया से मनाओगे, है ना। और एक अप्रैल को फर्स्ट मई को बताओगे भी कि सर हमारा सिलेक्शन हो चुका है वहाँ पे, और नेक्स्ट जो दिवाली रहेगी अपने घर परिवार के साथ सभी लोग अच्छे से सेलिब्रेशन वहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो keep it up, thank you so much, सभी लोगों को शुभ रात्रि, thank you so much, see you again, thank you.